नमस्कार मित्रों, मैं आपका मित्र दीपक तनेजा आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके सबसे लोकप्रिय चैनल Your Kaal Chakra। मित्रों, हम लगातार अपने विद्यार्थियों के नए-नए जो हैं वीडियोस आपके सामने ला रहे हैं। उनकी योग्यता, उनकी एक्सपर्टाइज को आप देख पा रहे हैं, कितने एक्यूरेट और कितनी बढ़िया तरीके से आज वो विषयों पर बात कर पा रहे हैं। और मेरी एक बहुत ही होनहार विद्यार्थी, जिनका आज का जो वीडियो है इसका कंटेंट एक बड़ी मैगजीन में ऑलरेडी छप चुका है और वो बहुत ही प्रशंसनीय, उनको बहुत प्रशंसा भी मिली थी। और आज वो आपको बताने वाली हैं कि हमारे जीवन में इस विशेष प्रकार के रोग को आसानी से kundli में कैसे देखा जाता है। आज medical astrology और भृगुनंदी नाड़ी के जो एडवांस कोर्स करने के बाद, और उन्होंने नक्षत्र का भी कोर्स किया है, इन तीनों के बाद वो किसी भी kundli पर कहीं पर भी बहुत अच्छे से बात कर लेती हैं। तो मैं आप सभी के सहयोग से अपने बच्चों की तरह जो उषा जी हैं उनका स्वागत करता हूं। नमस्कार उषा जी, आपका स्वागत है।
सर ये तो आप इस तरह के सिखाए हैं हम लोग को कि हम बहुत अच्छे तरीके से पकड़ पाते हैं चीजों को। वैसे भी देखें तो medical astrology इतनी वास्ट है और उसमें इतने अच्छे तरीके से हमारे ऋषियों ने सूत्र डाले हैं कि हम उसको पढ़ने के बाद कोई भी हॉरोस्कोप खोलते हैं तो उसमें हम बीमारियां आसानी से पहचान पाते हैं कि क्या बीमारी हो सकती है, इसको कब हो सकती है और क्यों हो सकती है, उस हिसाब से हम देख सकते हैं। और जैसे अभी कुछ दिनों से मैं देख रही हूँ कि काफी हॉरोस्कोप आ रहे हैं जिसमें उनके ना हार्मोन्स प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा हो रहे हैं लोगों को, और स्पेशली Thyroid को लेके। तो मैं उसी विषय में सोच रही हूँ आज चर्चा करूंगी कि हम Thyroid कैसे देखते हैं। मैं देखती हूँ कि हर चौथे इंसान को देखोगे तो उस बोलेगा कि मेरे को Thyroid हो रखा है। तो ये जो हार्मोन इम्बैलेंस है ये अभी काफी बढ़ा हुआ है और भारत में ही खाली देखा जाए तो वन सिक्स पॉपुलेशन हार्मोन इम्बैलेंस के चपेट में आया हुआ है। और इसमें ऐसा नहीं है कि ये खाली बड़े लोगों को इफेक्ट करता है, ये बच्चों को भी इफेक्ट करता है और विमेन को ज्यादा करके ये इफेक्ट कर रहा है। इस पिक्चर में जैसे आप देख सकते हैं कि Thyroid एक बटरफ्लाई शेप ऑर्गन है जो हमारे ट्रेचिया में लोकेटेड है और ये हमारे खाने से आयोडीन एक्सट्रैक्ट करके हमारे ब्लड सेल्स से पूरे शरीर में ट्रांसफर करता है। ये हमारा एंडोक्राइन ग्लैंड है और इसके हार्मोन्स हमारे शरीर के वाइटल, वाइटल फंक्शंस को देखता है, जैसे कि हमारा हार्ट रेट हो गया, मेटाबॉलिक रेट हो गया, प्रोटीन सिंथेसिस हो गई, हमारी ब्रीदिंग, हमारा body weight, muscle strength, menstrual cycle in females ज़्यादा करके, और body temperature, cholesterol level, BP वगैरह को कंट्रोल करता है। तो हम देख सकते हैं कि ये Thyroid हार्मोन्स हमारे मेंटल, फिजिकल और सेक्सुअल डेवलपमेंट को कंट्रोल करता है। और इसके इम्बैलेंस होने पर हमें hypothyroidism, hypothyroidism, thyroid nodules, thyroid enlargement, thyroid inflammation और Thyroid कैंसर जैसी बीमारियां हो सकती है। हम इम्बैलेंस से यही समझते हैं कि जैसे Thyroid हार्मोन्स हमारे बॉडी को जितना चाहिए उससे अगर कम में प्रोड्यूस करता है तो हम उसको हाइपोथायरॉयडिज्म कहते हैं। उसमें क्या होता है, हमारा मेटाबॉलिज्म रेट थोड़ा कम हो जाता है और हमारी बॉडी भी वीक हो जाती है। पर जब हमारा बॉडी का हार्मोन्स ज्यादा हो जाता है, Thyroid ग्लैंड्स ज्यादा हार्मोन्स प्रोड्यूस करते हैं, तो हम उसको hyperthyroidism कहते हैं। इसमें क्या होता है ना, जब वो ज्यादा प्रोड्यूस करते हैं तो हमारे सेल्स एकदम एक्टिव हो जाते हैं उसको पहुंचाने में, इसलिए बॉडी हमेशा प्रेशर में रहती है और हमको बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी होने लगते हैं। तो इसके इम्बैलेंस को लेके कुछ हमको क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, वो ये है कि हमको कॉन्स्टिपेशन होता है, हमको चिड़चिड़ापन आने लग जाता है, हमारा मूड स्विंग्स होता है, कभी हम बहुत खुश हो जाते हैं, कभी हम बहुत दुखी हो जाते हैं, हमको डिप्रेशन जैसे भी लगने लग जाता है कितनी बार। फिर हमको एंजाइटी होती है, हम बहुत थक जाते हैं। अगर हमारा hyperthyroidism है तो हमको बहुत ज्यादा थकावट होती है क्योंकि हमारा बहुत सारा काम कर रहा है हमारी बॉडी उसको डिस्ट्रीब्यूट करने में। फिर ये हमारे नर्वस सिस्टम को भी अफेक्ट करता है और हमारे मसल्स भी वीक होने लगते हैं, क्रैम्प्स आने लग जाते हैं। जब हमको हाइपोथायरॉयडिज्म होता है तो हमको क्रैम्प्स बहुत आते हैं मसल्स में, हमको बहुत ज्यादा पसीना आने लगता है और फैटिक भी होता है। हमारा कभी-कभी वेट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और कभी-कभी किसी किसी को वेट बहुत लॉस भी होने लगता है। ये दोनों प्रकार के एक्सट्रीम्स में चले जाते हैं। हमको स्लीपिंग प्रॉब्लम्स भी होती है। अगर हमको हाइपोथायरॉयडिज्म है तो हमको नींद बहुत ज्यादा आती है, हम बहुत सोते हैं, और अगर hyperthyroidism है तो हमको नींद की कमी होने लगती है। इसमें हमारे बाल भी रूखे होते हैं, हेयर लॉस होने लग जाता है, हमारा स्किन में इचिंग आने लगती है, ड्राई हो जाती है। मेरे हम लोग की मेमोरी पावर में भी ये बहुत इफेक्ट करता है, हमारी मेमोरी धीरे धीरे लॉस होने लग जाती है, हमारा विजन में भी प्रॉब्लम आने लग जाता है। ये फीमेल्स में देखा गया है कि उनके मेंस्ट्रुअल साइकिल में ये बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है। उनके मेंस्ट्रुअल साइकिल में कितनी बार मतलब काफी गैप के बाद होने मेंस्ट्रुअल साइकिल साइकिल आती है और इसके कारण उनको कंसीव करने में भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। फीमेल्स इसके चल माने ये हार्मोन इम्बैलेंस के चलते कंसीव नहीं कर पाती हैं। बच्चों में भी ये बहुत इफेक्ट करता है, उनका फिजिकल और मेंटल दोनों ग्रोथ में इफेक्ट करता है, उनका ब्रेन स्लो वर्क करने लग जाता है और उनके विजन में भी प्रॉब्लम आती है, उनके सुनने और देखने की, बोलने की शक्ति में भी कमजोरी आती है, वो काफी लेजी हो जाते हैं ऐसे बच्चे। तो हम देखते हैं कि हमारे फिजिकल मेंटल ग्रोथ में ये बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है। इसका अगर हम साइंटिफिकली या मेडिकली कॉज देखें तो ये ऑटो इम्यून डिजीज भी कहलाता है, जिसमें क्या होता है ना, हमारे जो हेल्दी सेल्स है वो ही हमारे दुश्मन बन जाते हैं और वो हमारे बाकी हेल्दी सेल्स को अटैक करते हैं। तो ये ऑटो इम्यून से भी हमको Thyroid हो सकता है। फिर ये जेनेटिक भी हो सकता है, मतलब ये हमारे इनबॉर्न जीन्स में रहता है, जो हमारे पेरेंट्स को अगर है या फिर हमारे ग्रैंड पेरेंट्स को हुआ होगा तो उनके बदौलत ये गिफ्ट के रूप में हमारे पास भी आ जाता है। और ये मेडिकेशन के द्वारा भी हो सकता है कि हम ओवरडोज ऑफ आयोडीन अगर ले लेते हैं तो हमको हाइपोथायरॉयडिज्म हो जाता है, तो हमारा हार्मोन इम्बैलेंस हो जाता है। या फिर किसी वजह से कोई सर्जरी के कारण हमारा अगर कोई Thyroid ग्लैंड कट जाता है या फिर हार्मोन सिक्रीशन में प्रॉब्लम होती है और वो कम हार्मोन सिक्रीशन होता है, तो हमको उसके कारण भी प्रॉब्लम होने लग जाती है। ये हमारे अगर देखा जाए तो मेडिकली प्रूव्ड चीजें हैं, पर अगर हम इसको थोड़ा और डीप में जाएं तो हम देखेंगे कि Thyroid हमारा एक्चुअली stress, एंजाइटी और डिप्रेशन के कारण भी होता है। मैंने बहुत सारी कुंडलियों में देखा है जिनमें जिनको Thyroid हुआ है या जो जोन में है, तो उनमें देखा गया है कि उनको stress लेवल उनका बहुत ज्यादा होता है। उनको day to day struggle life में बहुत ज्यादा stress लेते हैं वो लोग और उसको कोप अप नहीं कर पाते हैं ठीक से। इसके कारण उनका हार्मोन इम्बैलेंस होने लग जाता है, पैनिक हो जाते हैं, उनका डेली रूटीन अच्छा नहीं रहता है, ना खाने पीने का उनका टाइमिंग्स कुछ रहता है, फूड हैबिट्स भी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं रहती है, हेल्दी फूड इंटेक नहीं हो पाता है, जिनके कारण इनको ये बीमारी हो सकती है। तो ये हम देख सकते हैं कि ये आ, मतलब सिर्फ मेडिकली अगर हम देखेंगे तो वो वैसा नहीं है, ये हम लोग का खुद का भी विचार में होता है। और अगर हम देखते हैं तो जब हमको Thyroid हो जाता है तब हम डॉक्टर के पास जाते हैं, वो सिम्टम्स देखते हैं, टेस्ट करवाते हैं और फिर डिक्लेयर करते हैं कि यू हैव गॉट Thyroid, और हमको मेडिसिन दे देते हैं कि हम उसको ले रो, रोजाना के बेसिस पे। पर एक medical astrologer वो आपकी kundli देख के आपको बता सकता है कि आपको Thyroid है या नहीं है, और अगर अभी है या आने वाला है, आप उस जोन में है, तो इससे क्या होता है ना कि एक तो हमारे पास अच्छा चीज ये हो जाता है कि अगर हम अभी Thyroid नहीं हुआ है और हम उस जोन में हैं, आने वाले समय में हो सकता है, तो हम पहले से प्रिकॉशंस ले सकते हैं कि हम इस जोन में ना जाएं, हम पहले से अपनी चीजों को ठीक कर सकते हैं। और हमको Medical astrologer ये भी बता सकता है कि हमको किस वजह से ये बीमारी हो सकती है, जेनेटिक है या फिर ये ऑटो इम्यून हो सकती है, या फिर ये हमारे stress वगैरह के कारण से हो सकती है, मेडिकेशन के कारण से हो सकती है। ये क्लियरली हम एक हॉरोस्कोप देख के जान सकते हैं कि किस वजह से आपको ये बीमारी आएगी। और मैंने देखा है, मैंने कुछ लोगों को मतलब बताया भी है, तो उन्होंने ये भी बताया, मतलब आ, माना है कि हाँ हमको इस वजह से ये वाला हुआ है बीमारी। अगर हम खाली मेडिकल लाइन की बात करें तो stress वैसे तो सारे हॉरोस्कोप में रहेंगे अगर उनको हार, हार्मोन इम्बैलेंस है। तो हमने जब बात करके ये जाना है तो हम ये भी जान पाए हैं कि जिनको नहीं हुआ है उनको हम पहले से आगाह कर सकते हैं और हम उनको बता सकते हैं कि आप ऐसे ऐसे करिए, ये प्रिकॉशंस लीजिए। तो हम क्या देखते हैं, एक मेडिकल astrologer क्या देखता है kundli में, जो उसको अच्छे से पता चल जाता है कि आपको ये प्रॉब्लम होने वाली है। उसके लिए हम अगर एस्ट्रोलॉजिकल पैरामीटर्स देखते हैं तो सबसे पहले हम फर्स्ट हाउस को देखते हैं, वो लग्न है। लग्न मतलब हम स्वयं हैं वो, तो हम उसको देखते हैं कि वो कहीं एफ्लिक्टेड तो नहीं है। फिर हम देखते हैं सेकेंड हाउस और थर्ड हाउस। सेकेंड हाउस और थर्ड हाउस हमारा बेसिकली गले का पार्ट दिखाता है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है कि thyroid ग्लैंड हमारे गले में सिचुएटेड है, तो वो हमारा गले का पार्ट दिखाता है। तो अगर वो सेकेंड और थर्ड हाउस बहुत ज्यादा एफ्लिक्टेड है या फिर वो छह आठ बारह से लिंक्ड है या उनके लॉर्ड से लिंक्ड है, तो हम कंक्लूजन में आ सकते हैं। वैसे हम और भी सारी चीजें देखते हैं, सारा एक साथ हम इकट्ठा करके हम कंक्लूजन में आते हैं कि उसको thyroid हो सकता है क्या। फिर हम टॉरस sign और जेमिनी sign देखते हैं, क्योंकि काल पुरुष kundli में सेकंड और थर्ड हाउस का जो sign है वो टॉरस और जेमिनी होता है। अब हम अगर ग्रह की बात करें तो जैसे लग्न इंपॉर्टेंट है, वैसे हमारा लग्नेश भी इंपॉर्टेंट है। भाई वो हमारी शक्ति है, हमारे में कितनी स्ट्रेंथ है, कितनी इम्यूनिटी पावर है कि हम अपने आप को कितना बचा सकते हैं चीजों से, और स्ट्रगल करने की, लड़ने की कितनी शक्ति है हमारे में कि हम उस रोग से लड़ सकते हैं। फिर सूर्य, सूर्य हमारा health का कारक है, तो इसका अच्छा होना बहुत जरूरी होता है। अगर ये वीक है किसी kundli में तो हमको बहुत जल्दी जल्दी बीमारियां पकड़ने लगेगी। चंद्रमा तो हमारा मन का कारक है, हमारा एंजाइटी, डिप्रेशन वगैरह सब हमारे चंद्रमा से देखते हैं। <clears throat> सेकेंड लॉर्ड हमारे जैसे सेकेंड हाउस इंपॉर्टेंट है तो उसका लॉर्ड तो इम्पोर्टेंट है ही है, थर्ड लॉर्ड भी इम्पोर्टेंट है। और काल पुरुष की kundli में सेकेंड और थर्ड लॉर्ड हमारा वीनस और मर्क्यूरी है, इसीलिए ये भी यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जुपिटर हमारा ग्रोथ का कारक है, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स का भी है और ग्रोथ का भी कारक है, तो किसी चीज को बढ़ाने में ये बहुत सहायक होता है। अगर ये एफ्लिक्टेड है तो ये मैलिग्नेंट कर देता है हमारे सारे खराब चीजों को, तो मैलेफिक कर देता है चीजों को, बढ़ा, उस रूप में बढ़ा देता है, जैसे hyperthyroidism दे देगा आपको बढ़ा के। और मार्स हमारा थर्ड हाउस का कारक माना गया है।
केतु हर चीज को छोटी कर देता है। केतु और शनि दोनों हमको चीजों को छोटी कर देता है, हमको पीड़ा देता है, हमको बीमारियां देता है। इसीलिए इसका यहाँ होना बहुत जरूरी है, मतलब इसको देखना बहुत जरूरी है कि इसकी क्या पोजीशन है, ये हमको क्या दे रहा है। इसके साथ हम देखेंगे कि अगर छह आठ बारह भाव, छह आठ बारह हमारा रोग है, क्रोनिक डिजीज और हमारा मेडि-, मेडिकल है, तो अगर ये भाव और ये planets अगर इनसे जुड़े हुए हैं तो फिर हम कह सकते हैं कि हमको ये रोग होगा, हमको ये Thyroid होगा, और किस वजह से होगा वो भी हमको ये हाउसेस ही बता देते हैं। अब हम एक केस लेते हैं, ये, ये एक फीमेल की kundli है और आप इसमें देख सकते हैं कि लग्न का नक्षत्र केतु है जो कि हमारे बारहवें भाव में जाके बैठ गया है और ये राहु केतु के एक्सिस में है। इसको हम ऐसे भी देख सकते हैं कि जो लग्नेश है हमारा वो आके सिक्स्थ हाउस में बैठ गया है, यानी रोग भाव में बैठ गया अगर हम लग्नेश की बात करते हैं तो। और ये छह आठ में है, लग्न और लग्नेश छह आठ पोजीशन में है, राहु केतु के एक्सिस में है और ये शनि से भी ट्राइन में है। शनि और मंगल दोनों से ट्राइन में है। मंगल जो बारहवें भाव का लॉर्ड भी है। इससे, इसके आगे अगर हम देखेंगे तो जुपिटर लग्नेश हमारा, उसका जो डिस्पोजिटर है वो भी जाके अष्टम भाव में बैठ गया है। तो हमारा यहाँ पर छह आठ बारह तीनों भाव आपका लग्नेश से जुड़ जा रहा है। हम सेकेंड हाउस और थर्ड हाउस देखते हैं इस kundli का। सेकेंड हाउस और थर्ड हाउस का लॉर्ड शनि है, जो कि बकरी होके अपने मूल त्रिकोण राशि में बैठ के मैलेफिक होने के बावजूद काफी स्ट्रांग है, तो वो दोनों सेकेंड और थर्ड हाउस को इफेक्ट कर रहा है। उसके अलावा सेकेंड हाउस पे अकारक शुक्र, बुध और चंद्रमा तीनों की दृष्टि पड़ रही है, तो इससे ये बहुत ज्यादा एफ्लिक्टेड हो रहा है। और राहु की भी दृष्टि पड़ रही है और जहां गुरु एफ्लिक्टेड हो चुका है उसकी भी दृष्टि जाके आपका सेकेंड हाउस पे पड़ रही है। सूर्य की स्थिति अगर हम देखते हैं तो सूर्य हमारा नाइन्थ लॉर्ड है, अच्छा है। ये शनि के ट्राइन में आके हमको काफी प्रॉब्लम देने वाला है। इसके अलावा अगर हम देखते हैं हमारा जेमिनी और टॉरस sign को, तो ये दोनों sign ही एफ्लिक्टेड है। एक तो सिक्स्थ हाउस में ही आके बैठ गया है इसलिए वो एफ्लिक्टेड है, और राहु केतु के एक्सिस में भी है और शनि के ट्राइन में भी है। तो ये सारी चीज मिला के हम देख सकते हैं कि हमारे भाव और हमारी राशियां, हमारे planets सारे एफ्लिक्टेड हैं। चंद्रमा की स्थिति तो आप देख ही सकते हैं, अष्टम भाव में बैठा है, अपनी ही राशि में है पर अपने शत्रुओं के साथ बैठा हुआ है, इसीलिए वो काफी वीक है। उस पे केतु और शनि की दृष्टि भी आ रही है जो कि विष योग बना रहा है। तो चंद्रमा की स्थिति बहुत ज्यादा खराब है। जब हमने इनसे बात की थी तो हमने इनको पूछा था कि क्या आपको डिप्रेशन होता है, आपको एंजाइटी है या आपको पैनिक जैसी सिचुएशंस होती हैं क्या, तो उन्होंने एडमिट किया कि हाँ, मेरे को ये सारी चीजें होती हैं और मैं बहुत ज्यादा डिप्रेशन में चली जाती हूँ बीच बीच में। तो उसके लिए हमने फिर उनको पूछा कि आपको thyroid, ये जब आई थी तो इनको ऑलरेडी Thyroid हो चुका था, तो मैंने उनको पूछा कि क्या आपको Thyroid हुआ है, तो उन्होंने माना कि मेरे को Thyroid भी हुआ है और ये फीमेल रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी उनको थी, उनको कॉन्स्टिपेशन की भी प्रॉब्लम थी, गैस्ट्रिक की और लिवर रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी हुई थी। और इनको ये Thyroid डिटेक्ट किया गया था जब वीनस की महादशा में शनि की अंतर्दशा चल रही थी। इनको फिर हमने सलाह दी कि ये ओम नमः शिवाय का जाप करें, रुद्र अभिषेक करें, ललिता सहस्त्र नाम करें, जिनसे कि इनका चंद्रमा और उनका सूर्य भी स्ट्रांग हो। गायत्री मंत्र के लिए भी हमने बोला उनको और मेडिटेशन करने के लिए बोला, जिसके कारण अब ये stress से कुछ ज्यादा अपने आप को अच्छा महसूस कर रही है और उससे आने की कोशिश कर रही है। अब हम दूसरा हॉरोस्कोप देखते हैं। इसमें भी आप देखेंगे कि लग्न जो कि टॉरस का है और कृतिका नक्षत्र में है, जिसका स्वामी सूर्य है जो उसके ऊपर दृष्टि डाल रहा है और ये शुक्र का शत्रु भी माना गया है। ये सूर्य की स्थिति देखेंगे तो ये गुरु से दृष्ट है, जो कि इस kundli का अकारक ग्रह माना गया है। और अगर हम इसको, इसका डिपोजिटर देखते हैं तो वो जाके अष्टम भाव में बैठ गया है। अब शुक्र की स्थिति देखते हैं जो कि लग्नेश है इस kundli का, वो राहु केतु के एक्सेस में है और अष्टम भाव में आके बैठा है और अकारक गुरु की, गुरु की राशि में बैठा हुआ है। ये मंगल और बुध जो कि अकारक है इस kundli के लिए, और मंगल तो वैसे भी मैलेफिक प्लैनेट है, उसके साथ बैठा हुआ है। चंद्रमा की स्थिति देखें तो है तो अपने अपने ही राशि में, थर्ड हाउस में, पर अगर हम थोड़ा सा गौर करें तो देखेंगे कि इसके ऊपर शनि की दृष्टि पड़ रही है और अकारक गुरु से भी ये ट्राइन से रिलेशन बना रहा है, जिसके और इसके ऊपर मंगल की भी दृष्टि पड़ रही है। तो इसको सारे मैलेफिक्स मिलके इसको एकदम खराब कर दिए हैं, एफ्लिक्टेड कर दिए हैं चंद्रमा को। तो चंद्रमा की सिचुएशन जिस तरह दिख रही है इसमें कि अच्छी होगी, वैसे है नहीं। सूर्य तो हमने देख ही लिया है। अगर हम देखें मंगल की स्थिति तो वो भी बहुत ज्यादा खराब है, अष्टम भाव में बैठा हुआ है और मैलेफिक भी है इस kundli का। अब हम थर्ड, सेकंड और थर्ड हाउस को देखते हैं तो सेकंड हाउस तो देख रहे हैं राहु केतु के एक्सिस में है, मंगल से दृष्ट है, बुध और शुक्र जो कि इस kundli के कारक हैं उसके साथ उससे दृष्ट है। और अगर थर्ड हाउस देखें तो थर्ड हाउस चंद्रमा बैठा है जो कि ऑलरेडी एफ्लिक्टेड हो रखा है, शनि की भी दृष्टि पड़ रही है और मंगल की भी दृष्टि पड़ रही है, ऊपर से जुपिटर जो इस kundli का कारक ग्रह है वो भी उसके ऊपर दृष्टि डाल रहा है। तो जुपिटर यहाँ पर अकारक का काम कर रहा है, चीजों को बढ़ाने का काम कर रहा है, जो मैलेफिक साइड में, अच्छे साइड में नहीं कर रहा है वो, वो मैलेफिक साइड में उसको कर रहा है। तो इनको भी काफी ज्यादा टेंशन रही है। अब हम देखे हैं लग्न तो वैसे ही आपने देख लिया है, टॉरस sign अफ्लिक्टेड हो रखा है सूर्य से भी, और जेमिनी sign भी अफ्लिक्टेड है राहु केतु के एक्सिस से। तो हम अगर देखें तो हमारा Taurus, Gemini, second house, third house, चंद्रमा, सूर्य, बुध, शुक्र, मंगल, जुपिटर सारे हमारे अफ्लिक्टेड हो रखे हैं। और क्योंकि ये सेकेंड थर्ड हाउस से काफी ज्यादा संबंध बना रहे हैं, उसको अफ्लिक्ट कर रहे हैं, और एट्थ हाउस काफी एक्टिव है, तो इनको क्रोनिक डिजीज होने की संभावना थी, जो कि इनको Thyroid हुआ है। इनको अगर हम देखें तो इनको मर्क्यूरी की महादशा और राहु की अंतरदशा में ये हुआ था। इनसे भी जब हमने बात की तो इन्होंने भी बताया कि इनको काफी stress रहता है, इनको काम की वजह से काफी stress रहता है। तो इनको हमने समझाया भी कि भाई लाइफ है, लाइफ में तो कंपटीशंस ऐसे ही चलते रहेंगे, but health is wealth, we should always care for our health then for our wealth. तो इस वजह से आपको थोड़ा सा अपना, अपनी तरफ ध्यान देना पड़ेगा, अपने रूटीन लाइफ को थोड़ा ठीक करना पड़ेगा। और इनको भी हमने, इनको विजन की भी प्रॉब्लम है और इनको इम्यूनिटी प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है, क्योंकि इनका सूर्य काफी वीक है, तो इनको इम्यूनिटी प्रॉब्लम मतलब इम्यूनिटी कम है इनकी, इस वजह से इनको इन्फेक्शंस के प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा आ रहे थे। इनको भी हमने ओम नमः शिवाय का जप और रुद्र अभिषेक के लिए कहा है, इनको मेडिटेशन और योगा के लिए भी बोला और थोड़ा सा अपना रूटीन लाइफ को ठीक करने के लिए कहा और कंपटीशंस के पीछे अपने health को ना भूलें, ये भी उन, हम लोगों ने उनको बताया। तो हम देख सकते हैं कि medical astrology इतनी एडवांस हो गई है कि हम kundli खोलते ही सिर्फ एक दो नहीं बल्कि कई डिजीज के बारे में खुल के बोल सकते हैं, बता सकते हैं उनको कि आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है या आप इस जोन में हैं, आपको ये ठीक करना चाहिए, किस वजह से होगी। और गोचर और दशा के हिसाब से हम टाइमिंग भी निकाल सकते हैं कि आपको इस टाइम पे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होगी, तो आप थोड़ा सतर्क हो जाइए, थोड़ा कॉन्शियस हो जाइए कि आपको इस प्रॉब्लम में आप ना जाएं। भाई health is always wealth, so we should always take care of our health, और उस वजह से हमें पहले से हर चीज के लिए सावधानी बरत लेनी चाहिए।
एक्सीलेंट, मोर देन एक्सीलेंट। मैं सही में बोलूं तो इतनी अच्छे तरीके से किसी एक रोग पर इतनी बढ़िया बातचीत बहुत लंबे समय के बाद किसी को बोलते देखा है। jyotish का एक सबसे अच्छा जो हम कह सकते हैं कि हमारे लिए ईश्वर की कृपा है कि हम किसी की मदद कर सकते हैं, समस्या आने से पहले भी, समस्या हो जाने के बाद भी उसकी मदद की जा सकती है।
इस रोग विशेष को देखने में आज मेरे सभी विद्यार्थी बहुत एक्सपर्टाइज हैं, बड़ी आसानी से देख लेते हैं। और
सर आपने बहुत आसानी से देखने का तरीका सिखाया है, इसीलिए हम बहुत आसानी से देख लेते हैं। आजकल तो ऐसे होता है कि kundli खुलते ही सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि ये किस जोन में है, कोई रोग तो नहीं है इनको, कि हम थोड़ा उनको हेल्प कर सकें कि अगर कोई पीड़ा उनके पास आने वाली है तो वो पहले से सतर्क होके उसको अवॉइड करें ताकि उनको वो प्रॉब्लम ना हो। इसलिए ये बहुत अच्छा है कि हम किसी की मदद कर पा रहे हैं इस चीज को लेके। आजकल तो इतने सारे रोग हैं, इतने सारे रोग की पता ही नहीं चलता है कुछ। तो kundli देख के अगर हम किसी की सहायता कर सकते हैं, और आपने इतना अच्छे तरीके से हम लोग को सिखाया है देखने का, कि मेरे को तो बहुत अच्छा लगता है कि मैं किसी की मदद कर पा रही हूँ। और जब लोग बोलते हैं कि हाँ ऐसा है, ये है, हम ये करते हैं, और कुछ अगर करने के बाद उनको रिलीफ मिलता है और वो बताते हैं, तो बहुत खुशी होती है कि हम किसी को अच्छा कर पाए हैं।
जी बहुत बढ़िया, आपने बहुत अच्छे से बताया, पहले भी बहुत अच्छे से बताया, बाद में भी। ईश्वर ने हमें किसी एक विशेष कार्य के लिए चुना है और उस कार्य को हमें अच्छे से ही करना है। ऐसा ही विश्वास लेके हमें हमेशा सही दिशा में किसी की सहायता करनी चाहिए। उषा जी एक बहुत बहुत बढ़िया विद्यार्थी के साथ साथ jyotish की एक विद्वान है और आप उनका मोबाइल नंबर नोट डाउन कर लीजिए। किसी को कंसल्टेंसी संबंधित, जिसमें medical astrology से लेके astrology के डिफरेंट पार्ट्स हैं, वो सभी आप उनसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक नए विषय के साथ, एक नए वक्ता के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।